नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी महत्वपूर्ण सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPSSSC की विभिन्न भर्तियों की संभावित कट ऑफ की। पीईटी दो हज़ार बाईस से अगर इन भर्तियों के विज्ञापन जारी होंगे तो क्या कट ऑफ जा सकती है। चूंकि हाल ही में अभी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार जी ने एक साक्षात्कार दिया है और उसमें आने वाली भर्तियों का ब्यौरा भी दिया है कि कौन कौन सी भर्ती आएंगी और उनमें पदों की संख्या क्या हो सकती है। तो उसी के हिसाब से हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या कट ऑफ हो सकती है। और इस वीडियो में हम लोग पीईटी दो हज़ार तेईस विज्ञापन की भी चर्चा करेंगे और परीक्षा कैलेंडर की भी। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करना है, शेयर करना है और जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती है। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सभी अभ्यर्थी टेक्स्ट बुक में जाकर के इस ऑफर का लाभ ले सकते हैं जिसका नाम है the big finale. ये सेल उनतीस से लेकर के तीस अप्रैल तक है, लास्ट चांस है और प्राइस इंक्रीज हो जाएंगे फर्स्ट मई से। यहाँ पर लिखा हुआ है आपको दो साल की वैलिडिटी वाला ईयरली पास मिल रहा है जिसमें लगभग साढ़े छह सौ भर्तियों के ऑनलाइन मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे। आपको पता है कि टेस्ट बुक भारत का सबसे बड़ा ऑनलाइन मॉक टेस्ट का प्लेटफॉर्म है। इसमें लगभग सोलह से ज्यादा भाषाओं में मॉक टेस्ट उपलब्ध। मात्र दो सौ चौबीस रुपए में आपको ईयरली पासबुक ईयरली पास मिलेगा, लेकिन इसकी जो वैलिडिटी है वो एक साल की एक्स्ट्रा, यानी दो साल तक आप लोग अनलिमिटेड मॉक टेस्ट दे सकते हैं। याद रखिएगा, एक कोड का आपको प्रयोग करना पड़ेगा टी डब्ल्यू पी, तभी आपको दस प्रतिशत की ये छूट देखने को मिलेगी। इसकी जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी। चलिए शुरू करते हैं और हम लोग क्रमशः शुरू करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे A G T A cut off की। इसके बारे में काफी दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और लगभग तीन चार महीने पहले, और उसमें पूरी भर्तियों का विवरण नहीं दिया था और पदों की संख्या भी बदल गई है। तो चूंकि जब पदों की संख्या बदलेगी तो कट ऑफ भी बदलेगा। हम लोग शुरुआत करेंगे सबसे पहले A G T A से। तो A G T A की अगर हम लोग बात करें तो A G T A की कट ऑफ में कोई परिवर्तन नहीं होगा, वही कट ऑफ है। चूंकि इसमें बहुत कम विद्यार्थी आवेदन कर पाएंगे, स्पेशल योग्यता वाली ये भर्ती है और इसमें बी एस सी, ए जी या एलाइट इत्यादि मांगता है। इस हिसाब से इस, इसकी जो कट ऑफ है वो जितने भी विद्यार्थी बस पॉजिटिव में नंबर हैं, जिस तरीके से स्वास्थ्य विभाग की महिला वाली वैकेंसी आई थी ए एन एम वाली, वही हाल इसमें होना है। जिन विद्यार्थियों के भी प्लस वन नंबर होगा वे विद्यार्थी इस वैकेंसी में भाग लेंगे। क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कि कहता तो है UPSSSC कि हम पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाते हैं, लेकिन वो बुलाता है कभी बाईस गुना तो कभी तीस गुना। तो बाईस गुना से लेकर के तीस गुना के बीच में विद्यार्थी बुलाए जाते हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि प्रदेश में इतने विद्यार्थी होंगे जिन्होंने पीईटी दिया होगा। और इसके पहले भी एक वैकेंसी आई थी, मैंने बताया भी था तीन चार साल पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से, जिसमें एग्रीकल्चर की योग्यता मांगी गई थी, तो उसमें लगभग पचहत्तर पचहत्तर हजार विद्यार्थी ही परीक्षा में बैठे थे। और इस हिसाब से मुझे लगता है कि इसकी जो कट ऑफ है वो प्लस वन होनी चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे चार हजार नई लेखपाल भर्ती की। तो ये एक ऐसी वैकेंसी है जिसमें कोई स्पेशल योग्यता नहीं मांगी जाएगी और हर कोई इसके लिए आवेदन करेगा। यानी कि ना तो इसमें कोई टाइप टेस्ट होता है, ना स्टेनोग्राफी होता है, ना कोई दौड़ होती है, ना फिजिकल होता है, ना हाइट वगैरह मैटर रहता है, ना एज लिमिट वगैरह की बात रहती है। जो सामान्य एज होती है वही चालीस। तो इसलिए इसमें थोड़ा सा जो कंपटीशन है वो ज़्यादा देखने को मिलेगा। पिछली बार जो था वो पदों की संख्या ज़्यादा थी, इसलिए कट ऑफ थोड़ा कम चली गई थी। दो लाख सैंतालीस हज़ार विद्यार्थियों को बुलाया गया था और दो लाख बयालीस हज़ार ने दो लाख बारह हज़ार विद्यार्थियों ने परीक्षा दी है और उनका जो है परिणाम जारी होने वाला है। इसलिए थोड़ा सा जो कट ऑफ वो कम चली गई थी। हालांकि जितनी कट ऑफ मैंने बताई थी एग्जैक्ट उतनी कट ऑफ गई है। कट ऑफ का वीडियो अगर देखना हो तो कल इलाहाबाद हाईकोर्ट का फाइनल परिणाम जारी हुआ ग्रुप सी और ग्रुप डी का। इसके ग्यारह दिन पहले मैंने एक ही वीडियो बनाया ग्रुप डी का, आप लोग देख लीजिए, लगभग उतनी कट ऑफ गई है, उसे उससे एक आध नंबर कम ही गई है, ज्यादा नहीं गई है। तो ये जो कट ऑफ है लेखपाल भर्ती इस बार अड़सठ से लेकर के सत्तर के बीच में होना चाहिए, अड़सठ से सत्तर अगर इसी पीईटी से आता है। ये जो कट ऑफ यहाँ पर रखी लिखा है मैंने, इससे दो नंबर ज्यादा ही जोड़िए तो अड़सठ से सत्तर के आसपास आपका लेखपाल भर्ती जो चार हजार पदों पर आ रही है उन विद्यार्थियों को मौका मिल सकता है। दूसरी भर्ती है ग्राम पंचायत अधिकारी के बारे में उन्होंने जानकारी दी है। जो बात लेखपाल भर्ती में है वही ग्राम पंचायत अधिकारी भर्ती में भी है। ग्राम पंचायत अधिकारी में भी कोई स्पेशल योग्यता नहीं है और इसमें भी सभी विद्यार्थी आवेदन करते हैं। और इसमें भी जो योग्यता है वही सब में, जो इंटरमीडिएट है वही इंटरमीडिएट, इसमें भी इंटरमीडिएट लेखपाल में भी है। दो हज़ार ग्रेड पे की वैकेंसी लेखपाल होती है, दो हज़ार ग्रेड पे की वैकेंसी ग्राम पंचायत अधिकारी होती है। तो मुझे लगता है चूंकि इसमें पदों की संख्या बहुत कम है, मात्र चौदह सौ पद के आसपास है। अगर पदों की संख्या बढ़ती है तब तो कट ऑफ थोड़ा सा बढ़ेगा, नहीं तो फिर कट ऑफ इसका ग्राम पंचायत अधिकारी भर्ती कम ज्यादा ही रहेगा। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप लोग, बहत्तर जो कट ऑफ लिखा हुआ है, चौदह सौ अगर पद है तो बहत्तर से चौहत्तर के बीच में कट ऑफ हो सकती है। ये ये बहत्तर बहत्तर प्लस टू जितना भी आपको ये दिख रहा है इसमें प्लस टू आप लगा लीजिएगा। और ये मिनिमम कट ऑफ चूंकि मैंने रखी है, बहत्तर से चौहत्तर के बीच में जिन विद्यार्थियों का है वे सभी विद्यार्थी मुख्य परीक्षा देंगे। इसके बाद में जो विज्ञापन सबसे पहले जारी होने वाला है उसकी हम लोग चर्चा करेंगे। और जो सबसे पहला विज्ञापन जारी होना है वो अब आगे आ गया है। पहले तो A G T A वाला मामला था, लेकिन A G T A में थोड़ा सा एक पेंच फंस रहा था। सुप्रीम कोर्ट के नौ सौ छह या नौ सौ दो विद्यार्थियों को जोड़ना है जो विद्यार्थी नॉन पीईटी के हैं। अभी वो चीज क्लियर नहीं हुई है, अगर क्लियर क्लियर हो जाएगी आचार संहिता के पहले पहले तो फिर वही विज्ञापन जारी हो जाएगा। अगर क्लियर नहीं होगा तो फिर आपका जो ये JUNIOR ASSISTANT की वैकेंसी है ये इसका विज्ञापन निकल जाएगा। क्योंकि पिछली दो हज़ार उन्नीस वाली सोलह वाली वैकेंसी कंप्लीट हो गई है, तो इसका मुझे लगता है कि JUNIOR ASSISTANT का जो कट ऑफ है वो छाछठ के आसपास होना चाहिए। छाछठ क्यों, आप लोग समझ सकते हैं कि पदों की संख्या लगभग लेखपाल के बराबर है, लेकिन लेकिन इसमें टाइपिंग रहती है, टाइपिंग। अगला वाला जो JUNIOR ASSISTANT है उसमें तो हट जाएगा, वो बात की बात है एकेडमिक, लेकिन लिखित परीक्षा होगी। लेकिन इसमें जो हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग होती है, इसकी वजह से इसका जो कट ऑफ है थोड़ा सा जो है वो कम जाएगा। विद्यार्थी इसमें आवेदन नहीं करेंगे जिन विद्यार्थियों की टाइपिंग नहीं। तो मुझे लगता है कि इसकी जो JUNIOR ASSISTANT की जो कट ऑफ है वो छाछठ से लेकर के अड़सठ के बीच में। मैंने कहा कि सभी जितने भी आप लोग लाइन देख रहे हैं इससे दो नंबर जोड़ लीजिएगा, यानी कि छाछठ आपका जो बॉर्डर लाइन है और अगर अड़सठ है तब तो फिर आपका पूरे लगभग पूरे चांसेस हैं कि आप मुख्य परीक्षा देंगे। तो JUNIOR ASSISTANT ही एक ऐसी वैकेंसी है जिसके पीईटी में नंबर कम है और उनको मौका मिल सकता है किसी भर्ती में। बाकी विद्यार्थी तो शायद ही कोई परीक्षा दे मुख्य परीक्षा। हम बात करेंगे अब जेई सिविल भर्ती की। तो जेई सिविल के लगभग एक हजार पदों के लिए उन्होंने घोषणा की है। बहुत सारे विद्यार्थियों को लगता था कि जेई की जो वैकेंसी है वो पीईटी से नहीं आएगी, ऐसा मुझसे कई विद्यार्थियों ने कहा। लेकिन UPSSSC अपनी जितनी भी भर्तियां हैं, कोई भर्ती वो ऐसी नहीं निकालेगा जो पीईटी के दायरे में ना रहे। चाहे आपने देखा होगा स्वास्थ्य विभाग की महिला ए एन एम वगैरह की भर्तियां, I T I instructor की भर्तियां, बहुत सारी ऐसी भर्तियां निकली पिछले साल दो हज़ार इक्कीस से, और सब भर्तियां पीईटी से हुई। तो ये भर्ती भी आपकी पीईटी से होगी। तो मुझे लगता है इसका जो कट ऑफ है वो तीस हो सकता है, तीस सिविल का। ये इसमें स्पेशल योग्यता चूंकि मांगा गया है, डिप्लोमा तो कोई विद्यार्थी आवेदन कर ही नहीं पाएंगे, केवल यही सिविल के विद्यार्थी जो पॉलिटेक्निक या डिप्लोमा जो भी योग्यता इसमें होगी उस हिसाब से इन्हीं विद्यार्थियों को मौका मिलेगा और इसकी जो कट ऑफ है वो तीस के आसपास होनी। वहीं पर एक और वैकेंसी है लेखाकार सहायक लेखाकार भर्ती के बारे में उन्होंने कहा कि पाँच सौ पद है जिसमें बीकॉम मांगा जाता है, इसलिए इसमें भी स्पेशल योग्यता है, ना तो बी एस सी वाले और ना तो बी ए वाले और कोई दूसरे विद्यार्थी आवेदन नहीं कर पाते, इसलिए इसकी भी जो कट ऑफ है वो लगभग तीस तीस के आसपास जा सकती है। एक और वैकेंसी आ रही है चार सौ तिहत्तर पदों पर परिवहन विभाग में सिपाही भर्ती। इसके लिए नियमावली में बदलाव किया गया है बाईस अगस्त को उत्तर प्रदेश में लगभग सात सौ पद रिक्त हैं और सात सौ पदों पर भर्ती नहीं होगी। कुछ पद छोड़ने होते हैं मृतक आश्रित वगैरह के बारे में, कुछ प्रमोशन है, कुछ अन्य चीजों की वजह से, तो केवल चार सौ सत्तर या चार सौ तिहत्तर पदों पर विज्ञापन जारी हो रहा है और इसकी योग्यता बदल दी गई है। अब पहले हाई स्कूल मांगा जाता था, इस बार इंटरमीडिएट इसमें मांगा जाएगा और इस पर निगाहें सबकी रहती हैं। मलाईदार चूंकि विभाग है तो लिखित परीक्षा के साथ साथ में कुछ और भी चीजें होंगी, वो बात की बात है, लेकिन लिखित परीक्षा के लिए कम विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा क्योंकि चार सौ तिहत्तर ही पोस्ट है, इसलिए मुझे लगता है इसका कट ऑफ ज्यादा जाना चाहिए। बहत्तर परिवहन विभाग में जो सिपाही भर्ती हो रही है चार सौ पदों के लिए, उसका जो कट ऑफ है वो बहत्तर हो सकता है। इसके बाद में स्टेनोग्राफर के बारे में उन्होंने जानकारी दी है तीन सौ पदों पर, तो इसका जो कट ऑफ है वो बीस के आसपास होना चाहिए। तीन सौ पद स्टेनोग्राफर, स्टेनोग्राफी बहुत कम विद्यार्थियों को आती है, आपको शायद ही आपको कोई मित्र स्टेनोग्राफी जिसको आती हो, और इसलिए मुझे लगता है कि जो विद्यार्थी पीईटी में जिनके बीस के आसपास हैं, इसमें दो नंबर न जोड़िए चाहे दो नंबर घटा ही लीजिए, तो जिन विद्यार्थियों के बीस के आसपास है वे सभी विद्यार्थी स्टेनोग्राफी की जो मुख्य परीक्षा है उसमें बैठेंगे। तो ये हो गया एक विश्लेषण जो मुझे लगा, और अगर आपको अच्छा लगा हो, आपको समझ में आया हो तो ठीक है। हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा जो शुरुआत की थी हम लोगों ने परीक्षा कैलेंडर की, और हमने शुरुआत में एक बात और कही थी कि पीईटी दो हज़ार तेईस का नोटिफिकेशन कब तक आएगा, तो जुलाई या अगस्त के महीने में ही इस बार पीईटी का नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। सत्र को सुधारने के लिए पिछली बार लेट हो गया तो तीन महीने की वैलिडिटी बढ़ानी पड़ी थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। जानकारी निकल करके आ रही है कि पीईटी का जो नोटिफिकेशन है वो यूपी ट्रिपल एस सी जल्दी निकालेगा। जुलाई या अगस्त के महीने में, ज्यादा संभावना कि अगस्त के महीने में पीईटी दो हज़ार तेईस का विज्ञापन जारी हो जाएगा। परीक्षा कैलेंडर यूपी ट्रिपल एस सी का जारी नहीं हो पाएगा क्योंकि वो ऐसा कर नहीं सकता है। और अभी हाल ही में जो चेयरमैन उन्होंने इंटरव्यू में भी में भी इसी तरीके की जानकारी, तो परीक्षा कैलेंडर भूल जाइए, लगभग जानकारियां सभी आपको मिली गई हैं और अधिक जानकारी आपको मेरे चैनल से मिलती रहेगी। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।